आज के एपिसोड में हम कुछ आयुर्वेदिक फॉर्मूलाज केस के अकॉर्डिंग समझेंगे कि किस केस में किस फॉर्मूला को लेना चाहिए। बड़े ही जनरलाइज्ड फॉर्मूला है, इनके साइड इफ़ेक्ट अभी तक तो मैंने नहीं देखे, बहुत सारे फॉलोवर्स फॉलो कर रहे हैं और कुछ को बहुत अच्छे रिजल्ट भी आए हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है youtube saheli channel में। और आज का वीडियो स्पेशल है क्योंकि थर्सडे को चैनल पर आयुर्वेदा स्पेशल एपिसोड हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं, जिसमें हम आयुर्वेदा की प्राचीन नॉलेज को आप सभी के सामने पेश करते हैं। ऐसे ही में ही infertility बांझपन के लिए कुछ जनरलाइज्ड फॉर्मूला है जो अलग अलग केसेस के लिए हैं, जिससे egg quality, PCOD, endometriosis, period regarding issues, infertility issues को डील करने में मदद मिलती है। तो अगर किसी महिला को पीरियड्स नहीं आ रहे हैं, खून की कमी है, तो ऐसे में वो m2 tone syrup को शुरू कर सकते हैं। m2 tone syrup एक यूटेराइन टॉनिक है। अगर आप सिरप नहीं ले पाते हैं तो आप m2 tone tablets को भी फॉलो कर सकते हैं। ये पीरियड्स को रेगुलर करने में हेल्प करते हैं, क्योंकि गर्भधारण की सबसे पहली तो सीढ़ी है कि आपके पीरियड साइकिल कैसे हैं। जब भी आप फॉलोअप के लिए जाते हैं तो आपकी पिछली छः महीने का रिकॉर्ड देखा जाता है कि लास्ट सिक्स मंथ में कैसा रहा है आपका पीरियड का पैटर्न। तो m2 tone syrup आप स्टार्ट कर सकते हैं इस केस में। अगर आप ओबेस हैं, आपका वज़न बहुत ज़्यादा है, तो वज़न से अगर आप परेशान हैं तो थोड़ा सा एक्सरसाइज आपको करना होगा वज़न कम करने के लिए, लेकिन इसमें हेल्प करेगा मेदोहर गुगुल। मेदोहर गुगुल बहुत अच्छा होता है। मेद यानी फैट, जो चर्बी जमा होती है शरीर पर, उसको कट करने में बहुत हेल्प करता है और पीसीओडी को भी ठीक करने में काफ़ी इफेक्टिव होता है। तो वेट ज़्यादा है, आयुर्वेदिक अप्रोच लेना चाह रहे हैं तो मेदोहर गुगुल को शामिल कर सकते हैं। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि आपके आसपास अगर कोई आयुर्वेदिक कंसल्टेंट हैं तो आप उनसे ज़रूर बात करें और डॉक्टर से कंसल्ट करने से वो आपकी बॉडी को देखकर अच्छे से आपको एक होलिस्टिक ट्रीटमेंट दे सकते हैं। आपको कमज़ोरी बहुत ज़्यादा है, पीसीओडी है, एंडोमेट्रियोसिस है, ऐसे में spirulina पाउडर, इसके कैप्सूल भी आते हैं, इसकी टैबलेट्स भी आती हैं, कई प्रोडक्ट्स में ये एडेड होता है। तो spirulina अगर किसी प्रोडक्ट में है तो आप उसे ले सकते हैं। इसके अलावा phal ghrit, phal ghrit को दो चम्मच, एक चम्मच phal ghrit आप लें, जो कि आयुर्वेदिक स्टोर्स पे मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में भी इन प्रोडक्ट्स के लिंक हैं, आप वहां से इनको देख सकते हैं। तो एक कप गुनगुना दूध लीजिए, उसमें phal ghrit ऐड कीजिए और उसको पी लीजिए। कई आयुर्वेदिक ऐसी मेडिसिन होती हैं जिनको आप phal ghrit के साथ भी ले सकते हैं। कई ऐसी टैबलेट्स हैं जैसे कि लक्ष्मी विलास रस, नवजीवन रस, तो इनको भी आप phal ghrit मिल्क में एडेड है उसके साथ में सुबह शाम ले सकते हैं खाने के आधे घंटे बाद। तो ये एक आयुर्वेदिक अप्रोच है, बड़ा ही ईजी अप्रोच है, इसको आप ज़रूर फॉलो करें। लेकिन हाँ, खाना एकदम संतुलित आहार खाएं। खाने पर हमारे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, डाइट कैसे लेना है, ब्रेकफास्ट, लंच, क्या तरीका होना चाहिए, क्या सही अप्रोच होती है। और हाँ, एक गिलास छाछ अपने लंच में आप ज़रूर ज़रूर लें। आशा करती हूँ कि इन तरीकों से आपको सोल्यूशन डेफिनेटली मिलेगा, आपकी प्रॉब्लम ज़रूर सॉल्व होगी। हमसे जुड़े रहें। Thanks for watching.